दोस्तों आज के video का टॉपिक न्यूट्रल और earthing में क्या डिफरेंस होता है। इस video को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूँ। दोस्तों आपने हमारे electricity बिल देखे होंगे, तो दोस्तों आपने सुना होगा कि कहीं पे electricity चोरी हो रही है, तो दोस्तों वो कैसे हो रही है। तो दोस्तों अभी आप सोच रहे होंगे कि ये बिल्कुल ही अलग टॉपिक के ऊपर बात कर रहा हूँ, पर दोस्तों अगर आप ये चीज़ समझ जाएंगे तो ये आपका earthing और न्यूट्रल के डाउट भी बहुत क्लियर करेगा। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि आखिर electricity बिल में चोरी किस तरीके से करते हैं लोग बाग। तो दोस्तों देखो, हमारा जो मीटर होता है, जैसे ये हमारा electricity मीटर है, ठीक है, ये है हमारा बिजली का मीटर। अब दोस्तों मीटर में आपने देखे होंगे, मैं अभी single phase की बात कर रहा हूँ, है ना दोस्तों। तो मीटर में आपने देखा होगा एक इधर होता है phase और एक होता है इधर न्यूट्रल, ऐसा कनेक्ट करने का होता है, चार पॉइंट होते हैं, एक इधर दो पॉइंट होता है। इधर होता है दोस्तों हमारे जो हमारे बिजली के जो पोल होते हैं, खंबे जो होते हैं बिजली के, वहां से हमारे इस मीटर में इनपुट में हमारे phase और न्यूट्रल आ जाते हैं। और दूसरा साइड जो होता है वो दूसरे साइड दोस्तों हम इधर से phase निकाल लेते हैं और इधर से न्यूट्रल निकाल लेते हैं, ठीक है। ये हमारा phase और ये न्यूट्रल आउटपुट में निकल गया। तो दोस्तों यहाँ पे हम इधर mcb को लगा दिया और हम इधर लोड कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने कोई भी फैन जैसे कनेक्ट कर रखा है, जैसे मैं मानता हूँ कि मैंने यहाँ पे मेरा एक फ़ैन कनेक्ट कर रखा है, ठीक है, ये मेरा एक फ़ैन है और मेरे फ़ैन को चलाने के लिए मेरे को क्या करना है, एक phase देना है और एक न्यूट्रल देना है, ठीक है। मेरे फ़ैन को चलाने के लिए मेरे को phase और एक न्यूट्रल देना है। तो मैं क्या करूँगा दोस्तों, phase तो मेरा डायरेक्ट यहाँ से दे दूंगा, मेरा जो मीटर के अंदर से जो phase निकल रहा है आउटपुट में, वहाँ से तो मैं phase दे दूंगा, पर दोस्तों जो मेरा न्यूट्रल है उस न्यूट्रल को मैं यहाँ पे कनेक्ट नहीं करूँगा। उस न्यूट्रल की जगह दोस्तों मैं अपने घर में एक earthing कर दूंगा। earthing अब कैसे होती है, earthing भी हमारे अलग अलग टाइप की होती है। earthing के जो कुछ पॉइंट होते हैं वो ज़्यादातर जो होती है वो होती है दोस्तों पाइप earthing और प्लेट earthing, ठीक है, ये दो earthing सबसे ज़्यादा होती है। तो दोस्तों अब मैं क्या करूँगा, मेरे घर में एक earthing कर दूंगा और इस earthing से इस earthing का जो wire आउटपुट में निकलेगा वो मैं इस न्यूट्रल में कनेक्ट कर दूंगा। जो मेरा फैन में जो मेरे को न्यूट्रल देना है उसकी जगह मैं इस earthing को कनेक्ट कर दूंगा। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि मेरा फैन रन होगा या नहीं होगा? तो दोस्तों मेरा फैन रन होगा, क्योंकि दोस्तों फैन इसलिए रन होगा, मैं भी आपको इसके ऊपर भी बात करूंगा कि हमारे electricity बिल की हम क्या बात करते हैं वो भी आपको क्लियर करूंगा। पर दोस्तों सबसे पहले ये चीज़ समझ लेते हैं कि आखिर हमारा फैन कैसे रन होगा। तो दोस्तों फैन इसलिए रन होगा क्योंकि दोस्तों हमारे कोई भी चीज़, जैसे ये मेरा एक उपकरण है, ठीक है, ये मेरा कोई एक उपकरण है, तो इस उपकरण को चलाने के लिए इसके अंदर से जो करंट है, जैसे मैं आपको, आपने सुना होगा ना कि करंट हमारा wire में आ रहा है नहीं आ रहा, तो दोस्तों वो करंट आएगा और करंट के वापस जाने के लिए भी कुछ रास्ता होना चाहिए। जब तक करंट के जाने के लिए रास्ता नहीं है ना, तब तक हमारे जैसे अगर ये फैन है तो ये फैन नहीं चलेगा। तो दोस्तों करंट के जाने के लिए जो रास्ता है, phase से हमारा जो करंट आया वो न्यूट्रल भी हो सकता है या फिर हम earthing भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको एक और चीज़ मैं ये बताऊं कि हमारा जो न्यूट्रल होता है, ये न्यूट्रल भी एक तरह का ground ही होता है, पर जो न्यूट्रल होता है वो हमारा न्यूट्रल यहाँ पे ground नहीं होता है। जैसे अभी हमने तो यहाँ पे earthing करके उस earthing को यहाँ पे न्यूट्रल की जगह यूज में ले लेता, तो ये हमारा जो wire है ये earthing का wire ही कहलाएगा। एक आपके मन में डाउट आ रहा होगा कि earthing और एक ground दोनों अलग अलग चीज़ होती है, सेम होती है।
दोनों की दोनों दोस्तों earthing और grounding दोनों सेम होती है। पर आपने कहीं कहीं भी सुना होगा कोई आपको बोलता होगा कि transformer को हम grounding करते हैं, वो grounding होता है, और earthing हमारा हम घरों में करते हैं, वो earthing होता है। दोस्तों दोनों ही सेम चीज़ है। दोस्तों ओनली फॉर वो कंट्री का फर्क है, किसी किसी उपकरण पे किसी किसी पे ground लिखा हुआ होता है और किसी किसी पे अर्थ लिखा होता है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि हमारा जो न्यूट्रल होता है, ये न्यूट्रल भी अर्थ हो रहा होता है। तो मैं बताता हूँ ये कहाँ हो रहा है। हमारे बिजली के पोल से, हमारे बिजली का जो खंबा है उस खंबे से हमारे phase और न्यूट्रल आता है, ठीक है। तो आपने एक चीज़ देखी होगी वहाँ पे एक transformer होता है। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि यहाँ पे होता है एक हमारा transformer, ठीक है, transformer. और transformer में हमारी सप्लाई आती है ओनली फॉर थ्री wire, three wire, ठीक है। ये हो गई हमारी 3 phase supply, और 3 phase supply हमारी transformer में आती है। पर जो हमारा transformer का जो आउटपुट होता है उस आउटपुट में होते हैं हमारे चार wire, चार wire होते हैं वो आउटपुट में होते हैं, पर इनकमिंग में ओनली 3 wire होते हैं। तो चार wire, एक आर हो गया, एक वाई हो गया, एक बी हो गया और एक चौथा हो गया दोस्तों न्यूट्रल। तो दोस्तों ये न्यूट्रल कहाँ बनता है? तो दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, हमारे आपने कभी 3 phase motor के कनेक्शन किए हैं? आपने कभी 3 phase motor कनेक्शन किए होंगे तो आपने देखी होगी उसकी कनेक्शन प्लेट कुछ इस तरीके की होती है, ये 1 2 3 4 5 6। तो दोस्तों हम क्या करते हैं, इधर आर वाई भी दे देते हैं, और अगर मैं अगर इसको स्टार में रख दूंगा तो मैं इधर के जो तीनों पॉइंट है इन तीनों पॉइंट को शॉर्ट कर दूंगा। शॉर्ट का मतलब इन तीनों का आपस में जोड़ दूंगा, यानी इधर से इधर एक पत्ती और इधर एक पत्ती लगा के नट बोल्ट टाइट करूंगा। तो दोस्तों जो मेरा ये पॉइंट होगा ना, ये पॉइंट होगा मेरा न्यूट्रल, ठीक है। इसी तरह दोस्तों transformer में होता है। transformer में हमारे जो इधर के जो तीन wire होते हैं, ये तीन wire इधर एक वाइंडिंग में बन जाते हैं और इधर जो होता है और इन तीनों को इधर शॉर्ट कर दिया जाता है। और शॉर्ट करने के बाद में हमारा जो शॉर्ट पॉइंट जो होता है वो होता है दोस्तों हमारा न्यूट्रल पॉइंट। तो दोस्तों इसके ऊपर अलग डिटेल video में बात करेंगे तो अच्छा रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा जो शॉर्ट कर दिया जाता है, जैसे मैंने अभी आपको motor में बताया, कुछ इस तरीके से इसमें होता है। तो दोस्तों जो न्यूट्रल पॉइंट होता है उस न्यूट्रल पॉइंट को यहाँ पे अर्थ करना पड़ता है। तो दोस्तों transformer न्यूट्रल को अर्थ क्यों करता है? तो दोस्तों उस न्यूट्रल में earthing इसलिए किया जाता है क्योंकि दोस्तों हमारा लोड अनबैलेंसिंग की वजह से। देखो दोस्तों हमारा जो transformer से आउटपुट निकलेगा वो तीन wire निकलेंगे, एक होगा आर, एक होगा वाई और एक होगा बी, ठीक है। तो दोस्तों ये आर वाई भी है ना, अब ऐसा तो नहीं है ना कि हमारे पास सारे के सारे उपकरण 3 phase हो, कहीं कहीं पे single phase भी उपकरण होता है। तो दोस्तों वहाँ पे single phase उपकरण होने के कारण हमारा जो होता है वो लोड अनबैलेंस हो जाता है। जैसे आर phase पे अगर मेरा 20 एम्पियर कनेक्ट हो गया, या फिर आप ऐसे मान लीजिए जैसे मैं आर phase को अलग घर में सप्लाई दे रखी है, वाई को अलग घर में और बी को अलग phase में, तो अगर इस घर वाले ने 20 एम्पियर ही चलाया, इस घर वाले ने 30 एम्पियर, इस घर वाले ने 40 एम्पियर कनेक्ट कर रखा है, तो हमारा क्या हो गया, लोड अनबैलेंस हो गया। तो दोस्तों जब लोड अनबैलेंस हो जाता है तो हमारा जो न्यूट्रल पॉइंट होता है ना, उस न्यूट्रल पॉइंट में जो होता है हमारा करंट आने लग जाता है। और इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड video बना रखा है कि हमारा न्यूट्रल का मैं करंट कैसे मेजर कर सकता हूं, कि neutral wire में हमारा कितना करंट फ्लो हो रहा है, तो उसके ऊपर ही मैंने एक video बना रखा है। तो दोस्तों इस वजह से हम इस transformer के न्यूट्रल को अर्थ कर देते हैं। तो दोस्तों दोनों में आखिर जाकर हमारा अर्थ ही हो रहा है, हमारा न्यूट्रल भी आगे जाके transformer में अर्थ हो रहा है और हमारा जो earthing होती है वो earthing हम घर में earthing करके हम उसको यूज में लेते हैं। तो दोस्तों अब इन दोनों में फर्क क्या हुआ, दोनों ही आखिर अर्थ ही हो रहा है, तो इन दोनों में फर्क तो कुछ होगा। अभी सबसे पहले मैं आपको ये डाउट क्लियर करता हूँ कि हमारा electricity बिल, हमारा जो electricity मीटर है वो आखिर काम क्यों नहीं कर रहा। तो दोस्तों वो काम इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि हमारे जो पुराने जो मीटर होते थे आपने देखे होंगे जिसमें मैकेनिकल पूरा वर्क होता था, जिसके अंदर हमारा जो एक कांटा होता था वो पूरा यूं यूं सर्कल घूमता रहता था। तो दोस्तों वो जो हमारा मीटर होता था उसमें अगर आप phase और न्यूट्रल अगर उसके आउटपुट से नहीं निकाल रहे हो तो दोस्तों वहाँ पे हमारा जो है electricity बिल नहीं आएगा, उसमें phase और न्यूट्रल दोनों आउटपुट में निकलने चाहिए। इसी चीज़ का लोग बहुत फायदा उठाते थे। और आजकल जितने भी मीटर लग गए वो हो गए दोस्तों डिजिटल मीटर। उसके अंदर अगर हम न्यूट्रल की जगह अर्थ को कनेक्ट करके हमारे उपकरण चलाते हैं तो भी हमारा electricity बिल आएगा, ठीक है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि हमारा न्यूट्रल और अर्थ में फर्क क्या रहेगा। अगर दोस्तों अगर इसकी परिभाषा की बात करें तो न्यूट्रल जो है वो न्यूट्रल एक तरह का रिटर्न पाथ है। रिटर्न पाथ किसके लिए दोस्तों? रिटर्न पाथ का मतलब होता है वापस से जाने का रास्ता, ठीक है। वापस से जाने का रास्ता है किसका दोस्तों? करंट का। जैसे मैंने अभी आपको बताया था, जैसे मेरा उपकरण है तो इसमें phase जाएगा और phase में हमारा वापस से जो न्यूट्रल होगा उस न्यूट्रल से हमारा वापस से करंट हमारा निकलेगा। तो दोस्तों जब तक मैं न्यूट्रल कनेक्ट नहीं करूंगा तब तक हमारा कोई भी उपकरण नहीं चलेगा। और दोस्तों जो हमारा earthing होता है वो earthing होता है हमारा एक तरह का सेफ्टी पर्पस की वजह से। earthing कोई कंपलसरी नहीं होता है, earthing हमारा ओनली फॉर सेफ्टी रीजन की वजह से हम लगाते हैं। अब दोस्तों सेफ्टी किस तरीके से हो रही है वो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे हमारा ये कोई उपकरण है, ठीक है, इस उपकरण के अंदर यहाँ पे मैंने phase कनेक्ट किया और ये न्यूट्रल कनेक्ट किया, ठीक है, ये phase है और एक न्यूट्रल है। अब दोस्तों किसी भी कारणवश ये हमारी जो बॉडी है, जो भी हमारा उपकरण है, जैसे मैं मानता हूँ ये हमारा एक फ्रिज है, ठीक है, फ्रिज है। तो दोस्तों ये जो फ्रिज है ये फ्रिज हमारा मेटल का है। तो दोस्तों अब मैं एक एग्जांपल लेता हूँ। जैसे मेरा जो phase wire है, इस phase wire का जो voltage का wire है वो voltage wire हल्का सा कट लग के हमारी बॉडी के अट गया, गलती से हमारी बॉडी के टच हो गया। तो दोस्तों अब क्या होगा, हमारी जो पूरी बॉडी है इस पूरी बॉडी से हमारा करंट घूमता रहेगा। और दोस्तों अगर यहाँ पे कोई शख्स आता है और शख्स अगर इसको हाथ लगा देता है तो दोस्तों उसको करंट का झटका लग जाता है। और वो करंट का झटका क्यों लगेगा, हमारा जो करंट होता है उस करंट का काम क्या होता है, वो करंट हमारा phase wire से आएगा और हमारा न्यूट्रल या फिर ground किसी भी एक रास्ते से हमारा जाने की कोशिश करेगा। तो दोस्तों वो किस रास्ते से जाने की कर-, कोशिश करता है, दोस्तों एक वर्ड होता है रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस दोस्तों कोई डिफिकल्ट वर्ड नहीं है, मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा रेजिस्टेंस क्या होता है, जिसको ओहम भी बोला जाता है। तो दोस्तों हर चीज़ का एक रेजिस्टेंस होता है। रेजिस्टेंस का मतलब दोस्तों जैसे अगर हम कभी गाड़ी चला रहे हैं, जैसे मैं बाइक चला रहा हूँ, तो दोस्तों जब मैं बाइक चलाता हूँ तो मैं अगर मैं बाइक तेज स्पीड में चला रहा हूँ तो मेरे को हवा का जोर मेरी बाइक को रोकने की कोशिश करता है। तो दोस्तों उसी तरह हमारा जब करंट फ्लो होता है तो उस करंट को रोकने की कोशिश करता है दोस्तों रेजिस्टेंस। तो दोस्तों हमारा जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा करंट उतना ही कम जाएगा, करंट उतना ही कम फ्लो होएगा। हमारी जो बॉडी है वो अर्थ के भिड़ने के कारण हमारा रेजिस्टेंस कम हो गया। तो दोस्तों कुछ करंट हमारा इस बॉडी से होते हुए हमारा अर्थ में जाएगा और हमको झटका लगेगा। और दोस्तों हमारी जो बॉडी का रेजिस्टेंस होता है वो नॉर्मल कंडीशन में होता है दोस्तों एक हज़ार ओम, यानी एक किलो ओम, एक किलो ओम होता है दोस्तों नॉर्मल कंडीशन में। अगर हम दोस्तों बिल्कुल ड्राई कंडीशन में है तो हमारा जो रेजिस्टेंस होता है वो एक लाख ओम तक भी चले जाता है। पर दोस्तों नॉर्मल कंडीशन में हमारा जो रेजिस्टेंस होता है एक से दो किलो ओम के बीच में होता है। अब दोस्तों यहीं पे ही अगर मैं earthing की बात करूं, अगर मैंने यहाँ पे earthing कर रखी होती तो earthing के केस में क्या होता, तो दोस्तों मैं वापस से वही फ्रिज बना देता हूँ। ये मेरा फ्रिज है और मैंने इधर phase दिया और एक इधर न्यूट्रल दिया और यहाँ पे मेरा एक आदमी आया, वापस से इसको छुएगा, ठीक है।
ये मेरे एक आदमी यहाँ पे खड़ा हो गया। तो दोस्तों अब इस केस में मैंने यहाँ पे इसको earthing भी कर रखी है, मेरे घर का earthing को यूज लेके इसमें यहाँ पे मैंने earthing भी कर रखी है। earthing किस तरीके से होती है, तो earthing में एक खड्डा कर दिया जाता है, बहुत सिंपल है earthing करना। उसके अंदर एक मैं wire, जैसे मेरी earthing के लिए मैंने एक खड्डा कर दिया, जितना लंबा जितना गहरा खड्डा होगा उतना ज़्यादा अच्छा होता है earthing. उसके अंदर दोस्तों मैं एक कोई भी मेटल का पाइप डाल देता हूँ और मेटल का पाइप डालने के बाद में दोस्तों मैं यहाँ पे एक नीचे प्लेट कनेक्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों ये earthing किस तरीके से होती है उसके ऊपर तो दोस्तों एक डेडिकेटेड video बनेगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ये video ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। तो दोस्तों अब तो मैंने यहाँ पे एक earthing कर रखी है और दोस्तों earthing करने के बाद में अगर मैं यहाँ पे इसको आगे हाथ लगाता हूँ, ठीक है, अगर मैं इसको यहाँ पे हाथ लगाता हूँ तो मेरे को यहाँ पे शॉक नहीं लगेगा। तो दोस्तों मेरे को शॉक क्यों नहीं लगेगा, क्योंकि दोस्तों हमारी जो earthing होती है इस earthing का जो रेजिस्टेंस होता है वो रेजिस्टेंस दस दस ओहम से नीचे का होता है। हमारे जो घरों में इंस्ट्रक्शन दी जाती है कि हमारी earthing कितनी रहनी चाहिए, तो दोस्तों वो बोला जाता है कि आठ ओहम से नीचे रहनी चाहिए। और जो हमारे जो ग्रिड स्टेशन, जब पावर स्टेशन आपने देखे हैं, उस पावर स्टेशन में बोला जाता है कि हमारा जो earthing है वो earthing का रेजिस्टेंस दो ओहम से नीचे होना चाहिए। तो दोस्तों अगर यहीं पे बात करें तो अभी मैंने आपको क्या बताया था कि हमारा जो करंट है वो करंट कहाँ से जाने की कोशिश करेगा, जहाँ पे वो रेजिस्टेंस कम होगा। जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा वो करंट को रोकेगा, जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा वो इस करंट को जाने से धक्का लगाएगा, रोकेगा। तो दोस्तों हमारी बॉडी का रेजिस्टेंस मैंने आपको बताया था कितना होता है, नॉर्मल डेज में होता है दोस्तों वन किलो ओम से दो किलो ओम, मतलब एक हज़ार ओम से दो हज़ार ओम आराम से होता है नॉर्मल डेज में, ठीक है। नॉर्मल डेज का मतलब दोस्तों अगर हम बिल्कुल थोड़े बहुत भीगे हुए भी है तो हमारा रेजिस्टेंस इतना होता है। तो दोस्तों आप खुद ही समझ सकते हैं कि हमारा जो एक हज़ार ओम का रेजिस्टेंस की बॉडी है वो दोस्तों इस करंट को रोकेगी, जबकि करंट क्या करेगा, जो सस्ता रास्ता, जो आराम से रास्ता मिलेगा उसको जाने के लिए, उसमें से निकल जाएगा। तो दोस्तों ये फर्क होता है हमारा earthing और न्यूट्रल। इस video के अंदर मैंने आपकी न्यूट्रल और earthing के भी डाउट क्लियर करने की कोशिश करी है। हो सकता है दोस्तों इस video के अंदर मेरे से कुछ कमी रह गई हो। अगर दोस्तों आपको कोई भी सवाल या फिर सुझाव इस video के प्रति रह गया हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों यह video आपको कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताना। इलेक्ट्रिकल की वीडियोस अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।